Hello everyone and I welcome you all to my channel exploring Delhi with Aadya. So आज आप देखने जा रहे हैं सीलमपुर थर्सडे मार्केट का अब तक का सबसे बेस्ट कलेक्शन। ये मार्केट इंद्रलोक से भी दस गुना बड़ा है और ये मार्केट दो अलग अलग पार्ट्स में लगता है, ठीक है। एक न्यू सीलमपुर की तरफ है और एक अल्ताज दवाखाना की तरफ है। तो पूरा मार्केट एक साथ कवर करना तो बहुत ही मुश्किल है, इसलिए मैं आज सीलमपुर का कुछ ही हिस्सा आपको दिखाने जा रही हूँ। लेकिन इस पर्टिकुलर एरिया में भी आपको बहुत ही प्यारा प्यारा कलेक्शन मिलेगा और अगर आप थोड़ा सा टाइम से जाते हो तो भीड़ भाड़ भी आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी। बेस्ट है कि यहाँ पर आप नौ बजे तक पहुँच जाओ, तब आपको शॉप्स भी लगी मिलेंगी और भीड़ भी कम मिलेगी। अगर आप बारह एक बजे जाओगे तो काफ़ी रश आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगर आप चाहते हो कि एवरी वीक मैं सीलमपुर का भी थर्सडे मार्केट का व्लॉग आपके लिए लेकर आऊँ तो इस वीडियो पर और सीलमपुर के वीडियोज़ पर आपको बहुत ज़्यादा प्यार दिखाना पड़ेगा, क्योंकि इंद्रलोक कवर करने के बाद में बिल्कुल हालत नहीं रह जाती है और कहीं जाने की। सो प्लीज़ अपना मोटिवेशन दो, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। सो, इस मार्केट में पहुंचने के लिए आपको Seelampur metro station से एग्जिट करना है, वहां से ई रिक्शा लेना है और उस ई रिक्शा से आप चाहें तो न्यू सीलमपुर मार्केट उतर सकते हैं और या फिर आप अल्ताज दवा खाना के पास पहुँच सकते हैं। दोनों ही एरिया से इस थर्सडे मार्केट में आपको एंट्री मिल जाएगी। और यहाँ पर आज जो मैं आपको कवर करवाने जा रही हूँ वो रहेगा न्यू सीलमपुर मार्केट एरिया के पास का एरिया। तो वहाँ पे क्या है, एक बहुत ही फेमस फ्रूट मार्केट है। कुछ मैं आपको वर्ड बता रही हूँ, उसके आसपास आपको मिलेगा। तो ये जो एरिया है ये फ्रूट मार्केट की एंट्री का है। कॉर्नर पे एक जूस की दुकान है, यहाँ से आप जूस भी पी सकते हो क्योंकि और कुछ खाने पीने के ऑप्शन यहाँ पर है नहीं। यहाँ पे फ्रूट्स बहुत ही अच्छी क्वालिटी के और बहुत ही सस्ते प्राइजेस में आपको मिल जाते हैं, तो आप चाहो यहाँ से फ्रूट और वेजिटेबल की शॉपिंग भी कर सकते हो। तो इस फ्रूट मार्केट में बस आपको चलते जाना है सीधे सीधे। जैसे ही ये फ्रूट्स की शॉप ख़त्म होने लगेंगी वहाँ से आपको कपड़ों की परमानेंट शॉप्स दिखने लग जाएंगी। ये वो शॉप्स हैं जो कि सिर्फ थर्सडे को नहीं परमानेंट लगती हैं, तो यहाँ से भी आप ख़रीदारी कर सकते हो। अगर आप अदर डेज़ में भी न्यू सीलमपुर मार्केट आते हैं तो यहाँ पर भी एक आपको छोटा सा बहुत ही चांदनी चौक जैसा मार्केट देखने को मिलेगा। लहंगे, आपको क्या कहते हैं, सूट, इस तरीके की बहुत सारी शॉप्स यहाँ पर मिलेंगी, रेडी टू वेयर वगैरह सब कुछ। हाँ, साड़ियों का थोड़ा सा कम ऑप्शन है, बट बाकी हर तरीके का कलेक्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है, ठीक है। तो ये वो लेना है जो परमानेंट शॉप्स यहाँ पर कपड़ों की आपको देखने को मिलेगी। जो शॉप मैं आपको दिखा रही हूँ ये खुशबू फैशन के नाम से है। तो इनके पास जो सूट्स मैंने आपको दिखाए थे वो अंडर टू थाउजेंड मिल जाएंगे, बाकी चार हज़ार पाँच हज़ार इस तरीके की रेंज में भी यहाँ पर आपको कपड़े मिल जाते हैं। और इस सड़क पे आपको बहुत सारे क्रॉकरी के इस तरीके के ठेले मिलेंगे। यहाँ पे देखिए कितनी क्यूट मेरे हाथ में कैटल है। ये सिरामिक है सारा, जो चीनी मिट्टी वाले बर्तन होते हैं ना, ये सिरामिक में है, तो वो आप यहाँ से ले सकते हो। और अगर आपको क्रॉकरी एकदम बढ़िया वाली चाहिए गिफ्टिंग के पर्पज़ से या यूज़ करने के लिए डिनर सेट्स वगैरह, तो ऑलरेडी मैंने आज़ाद मार्केट के ब्लॉग कवर किए हुए हैं। आप चाहें तो मुझे कमेंट कर सकते हैं आज़ाद मार्केट, उसका जो लिंक है आपके साथ मैं शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पर भैया जी के पास में एक बहुत ही क्यूट सी मुझे चीज़ दिखी, ये देखिए शॉपिंग बैग की शेप में बहुत ही प्यारा ये स्पून स्टैंड बनाया हुआ है इन लोगों ने और ये सिर्फ फोर्टी और सिक्सटी रुपीज़ में है क्योंकि इसमें दो अलग अलग साइजेस थे। तो शॉपिंग के लिए इस तरीके का बैग तो यूज़ मत करना, इसमें कुछ आएगा नहीं, लेकिन ये बहुत ही क्यूट लग रहा था। इवन आप इसमें कोई छोटा मोटा प्लांट भी लगा सकते। तो फ्रूट मार्केट में जब आप चलोगे राइट हैंड साइड पे सीधे हाथ पर आपको ये हैंडलूम हाथ गारमेंट्स नाम से शॉप नज़र आएगी। दिख गई, काफ़ी बड़ी सी है। इसके बिल्कुल सामने वाली गली है जिसमें आपको मैं एंटर करवा रही हूँ। यहीं पर अचार वाली गली है, यहीं पर नीलम दवा खाना है, यहीं पर बैंक वाली गली है। क्योंकि आगे जो भी मैं कलेक्शन आपको दिखाऊंगी, फिर अगर लोकेशन आपको ना पता हो तो मज़ा नहीं आएगा। ठीक है, तो ये हैंडलूम वाला शॉप मैंने दिखाया। इसके बिल्कुल सामने वाली गली की पहली दुकान मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पर रग्स, मैट्स और बहुत ही प्यारे प्यारे एकदम शाही डिज़ाइन वाले कारपेट्स आपको देखने को मिलेंगे। फ़िलहाल यहाँ पर जो स्टार्टिंग है वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ से हो जाती है। काफ़ी बढ़िया बड़े साइज़ के मैट्स आपको मिल जाएंगे। जब भी जाती हूँ भैया अपने कंफर्टर ज़रूर दिखाते हैं, तो ये कंफर्टर आप ले सकते हो, लेकिन ये जो है बैग में नहीं आता, इनके पास बैग नहीं होता कंफर्टर वाला, लेकिन इतने कम प्राइस में आपको मिल रहा है पूरे किंग साइज़ का, वेरी गुड डील। और सामने आप देखेंगे सबसे टॉप पर तो यहाँ कारपेट्स लगे हुए हैं, जो सबसे पीछे है डार्क ब्राउन कलर का, इस तरीके का आपको मिल जाएगा लगभग पच्चीस सौ की रेंज में। थोड़ी बहुत बार्गेनिंग भी भैया लोग कर लेते हैं। नीचे यहाँ पे आपको माइक्रोफाइबर वाले, कॉटन वाले टॉवल्स मिल जाएंगे। सामने आप जो देख रहे हो ये बाकी कंफर्टर्स के सारे डिज़ाइंस हैं, तो इसमें से कोई भी आप ले सकते हो। तो चलिए ये सामने वाली गली में अब मैं एंटर कर चुकी हूँ। लेफ्ट में यहाँ पर पूरा एक ब्रा पैंटीज़ का शॉप है। इसके बाद देखिए कितनी लंबी चौड़ी ये दुकान है पूरी। यहाँ बच्चों के कपड़े मिल रहे हैं, एक सौ साठ में भी हैं, दो सौ में भी हैं, ढाई सौ में भी हैं, तीन सौ में भी हैं। तो यहाँ पर बेबी गर्ल्स और बेबी बॉयज़ के लिए आप शॉपिंग कर सकते हो। देखिए अंदर बाहर पूरा ये सब बच्चों के कपड़ों का। फिर रास्ते में एक छनक मनक करता हुआ चूड़ियों का ठेला जा रहा था और इनकी चूड़ियाँ बहुत सुंदर लग रही थी। बीस रुपए दर्जन के हिसाब से यहाँ पर भैया चूड़ियाँ दे रहे थे। इनके पास में इंग्लिश शेड्स भी है जो कि मुझे काफ़ी अच्छे लगे। इनसे नेक्स्ट यहाँ पर एक भैया आपको मिलेंगे जहाँ पर कि आप शॉपिंग बैग ले सकते हो या इन तरीके के बैग्स में आप अपने कुछ भी कपड़े पैक करके रख सकते हो। तो मुझे ये फ्लोरल प्रिंट वाला बहुत ही क्यूट लग रहा था, सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में, और इतनी अच्छी मजबूती से सिलाई की हुई है, कुशनड है, अंदर जैसे लगाते हैं ना उस तरीके का आपको मिलेगा। देखो हैंडलूम वाली गली में मैंने एंटर किया है और अब बिल्कुल कॉर्नर में यहाँ पर आपको एक दुकान मिलेगी जहाँ पर बहुत ही स्टाइलिश क्रॉकरी के आइटम मिल रहे हैं। ये जो मैंने आपको अभी हाथ में केटल जैसा दिखाया ये था आपका लेमन सेट, और अब जो मेरे हाथ में आप देख रहे हो कुकवेयर, इसे आप गैस में रख के भी खाना इसमें पका सकते हो, पानी गर्म कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो इसकी प्राइसिंग मैंने आपको बता दी है। लेमन सेट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया उसमें छः ग्लासेस थे और वो कैटल टाइप था। नेक्स्ट यहाँ पे आपको माइक्रोवेव सेफ बोल्स मिल जाएंगे, छोटा साइज़ बड़ा साइज़ सब है। और भैया का कलेक्शन देखते ही मैं पहचान गई थी कि ये दरियागंज से आए हैं, क्योंकि ये सेम चीज़ें मैंने वहाँ पर दरियागंज में कवर की थी <clears throat> चितली कबर के मार्केट में। अगर आप सीलमपुर रहते हो और आज तक चितली कबर दरियागंज नहीं गए तो ज़रूर जाना, वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी मार्केट है। तो भैया का यहाँ पर मैं नंबर शेयर करूँ, ये वाले भैया आपको मिलेंगे। चितली कबर दरियागंज में भी सेवन डेज़ इनकी शॉप वहाँ पर ओपन रहती है।
अब इनकी जो दुकान लगी हुई थी ना, ये जिस गली में लगी थी उसी में आपको राइट लेना है। हैंडलूम वाला मैंने आपको बोर्ड दिखा दिया, उसके सामने वाली गली में आओ और <clears throat> सबसे पहले कट पे आप राइट में मुड़ जाना। बस वहीं पे स्टार्टिंग में क्रॉकरी वाले भैया, इसके बाद इस तरीके की बैंगल्स आपको मिल जाएंगी। ये सारी हंड्रेड की नहीं है, स्टार्टिंग में मैंने आपको जो दिखाई वो हंड्रेड की थी। थोड़ा दूर यहाँ पर बेडशीट वाले भैया जी थे। ये जो लेडी यहाँ पर देख रही हैं बेडशीट, ये प्योर कॉटन की थी। तो प्योर कॉटन वाली इन्होंने मुझे बताई साढ़े चार सौ रुपये की किंग साइज़ में, और बाकी जो ग्लेस कॉटन वगैरह की हैं वो साढ़े तीन सौ रुपये तक में आपको मिल जाएगी विथ पिलो कवर। इसी गली में आपको फुटवेयर वाले भैया मिलेंगे, इनके पास में हमेशा ही नए नए डिज़ाइन रहते हैं और प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत ही सही है। अगर आप इसे दो तीन महीने भी चला लो तो मुझे लगता है पैसा वसूल है, क्योंकि इतने कम प्राइस में इतना बढ़िया डिज़ाइन और इतने स्टाइलिश ट्रेंडिंग फुटवेयर आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। अगर ये और भी ज़्यादा सस्ता दे रहे होते तो मैं एक बार को क्वालिटी के बारे में सोच सकती थी कि ज़रूर क्वालिटी में प्रॉब्लम होगी इसीलिए इतना सस्ता दे रहे हैं, लेकिन 150 के अकॉर्डिंग अगर आपको ये चीज़ मिल रही है तो बिल्कुल पैसा वसूल है। सामने है ये न्यू लाइफ क्लिनिक। यहाँ पर हमेशा बच्चों की पौ पौ करने की आवाज़ें आती रहती है क्योंकि उनकी मम्मियाँ यहाँ पर ला के उनको सुई लगाती है। तो इनके बिल्कुल आगे आपको ये फुटवेयर वाले भैया मिल जाएंगे। और आपको एक चीज़ बताऊं, हैंडलूम वाला जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोर्ड दिखाया, जिसके सामने वाली गली मैंने आपको बताई, तो ये आपका नीलम दवाखाना वाला आप बोल सकते हो। और अब जिस गली में मैं आपको टर्न करवा चुकी हूँ क्रॉकरी वाली शॉप दिखाने से लेकर अभी तक में, ये आपकी अचार वाली गली है। तो अचार वाली गली में ही मैं आपको लहंगे, साड़ीज़ और आगे बहुत सारे आइटम्स दिखाने वाली हूँ। यहाँ पर आपको ऑर्गेन्जा आपने देख लिया होगा, बहुत ही प्यारा सा है डिजिटल प्रिंट में। इनके पास ऊपर नेट का फैब्रिक आपको मिल जाएगा। सबके पने अलग अलग है, 120 से लेके 180 रुपये मीटर तक के फैब्रिक भैया के पास आपको मिल जाएंगे। आगे यहाँ पर सॉफ्ट जॉर्जेट का फैब्रिक मिल रहा था, प्राइस मैंने कोट कर दिए हैं। इनमें अगर आपको बड़े पने का फैब्रिक चाहिए वो भी मिल जाएगा, चवालीस इंच का पना चाहिए वो भी मिल जाएगा। तो प्रिंट्स मुझे स्पेशली बहुत अच्छे लगे। और आगे एक और भैया के ऐसे ही डिजिटल प्रिंट के जॉर्जेट के फैब्रिक की शॉप में दिखाऊंगी। उनका फैब्रिक तो ऐसा था जॉर्जेट का कि जैसे शिफॉन हो, वाकई में मैं कंफ्यूज हो गई सोचो। तो ये भैया है यहाँ पे पीछे वॉल के साथ में बिल्कुल ये लगाते हैं अचार वाली गली में। नेक्स्ट इनके बिल्कुल सामने एक भैया ने यहाँ पर ये फैब्रिक लगाया हुआ था, जो कि मुझे देखने में फैब्रिक लगा, लेकिन भैया ने जब ओपन करके दिखाया तो ये देखिए ये नमाजी दुपट्टा है, बहुत ही प्यारा। और ये कॉटन में आप मानोगे इतना प्यारा प्रिंट सिर्फ और सिर्फ डेढ़ सौ रुपये में। इसमें प्रिंट्स आपको और मिल जाएंगे। इसके बाद जो मैं आपको पिंक वाला दिखाने वाली हूँ, अभी दिखाऊंगी खोल के। तो पीछे जो अच्छा सामने जो लगे हैं वो भैया ने हंड्रेड के बताए हैं। ये जो पिंक वाला भैया ने दिखाया इसका कपड़ा उतना गफ नहीं था, समझ लो, इसमें थोड़े छेद छेद से दिख रहे थे, लेकिन जो पहले हमने आपको दिखाया वो बहुत ही बढ़िया था। भैया ने बोला कि ये चादर का भी काम करता है, तो <laughs> मेरे दिमाग में क्या आया, बेड वाली चादर की बात कर रहे हैं। मैंने कहा हाँ भैया एक दीवान पर तो बिछ ही सकती है। कहते नहीं नहीं वो वाली नहीं, मतलब कि नमाज़ करते टाइम ही लपेटने के लिए। तो ये उस तरीके के दुपट्टे रहेंगे पूरे फुल साइज़ में, अच्छे से कवर करने वाले, ठीक है। भैया मैंने आपको दिखा दिए हैं। भैया ऑनलाइन नहीं देते तो रियली सॉरी, मेरी तरफ से भी भैया की तरफ से भी। इनके सामने एक और यहाँ पर टेबल लगा हुआ था जहाँ पर कि प्योर कॉटन की आपको पैंट्स मिल रही हैं और प्राइस आप देख सकते हो, इतने कम प्राइस में मुझे तो यकीन भी नहीं हो रहा था। मैंने कहीं इतनी सस्ती आज तक पैंट्स नहीं देखी यार। लेगिंग भी सौ रुपये की मिलती है और ये लेगिंग से भी ज़्यादा अच्छी प्योर कॉटन की पैंट। तो ये जो दुकान है ये अचार वाली गली में आपको मिलेगी। इनकी दुकान के बिल्कुल बगल में एक भैया ने ट्रे का दुकान लगा रखा था। तो ये बस मैं आपको एक लैंडमार्क बता रही हूँ, इसके अलावा कोई लैंडमार्क नहीं है। आप अचार वाली गली में आओ और वहाँ पे लेफ़्ट और राइट में ये सभी दुकानें आपको मिल जाएंगी। तो अब जो भैया की शॉप हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर मेलामाइन मटेरियल में आपको ट्रे मिल जाएंगे, छोटे बड़े हर तरीके के साइज़ हैं। इवन पीछे सबसे पीछे मैं आपको दिखाऊंगी <clears throat> जो चार किलो पाँच किलो का केक रखने के लिए बहुत ही परफेक्ट है। बड़े ट्रेज तो मुझे देखते ऐसा लगता है कि इसमें तो अभी बर्थडे केक रखा हुआ आ जाएगा। तो ये जो आप देख रहे हैं ये वन फिफ्टी का इन्होंने कोट किया था और ये प्लास्टिक का था, नीचे वाला मेलामाइन में है और दूसरी तरफ इन्होंने यहाँ पर सारा कटोरियों का सेक्शन लगाया हुआ था। इसमें ऐसा नहीं है कि सेम प्रिंट डिज़ाइन की नहीं है, बस थोड़ी मेहनत करनी होती है। सेम प्रिंट डिज़ाइन भी इसमें आपको मिल जाएंगे। प्लास्टिक भी था और मेलामाइन भी था। बस इन्हीं की शॉप मैंने आपको दिखाई। देखिए अचार वाली गली में मैं चलते हुए आ रही हूँ और यहाँ पर कॉर्नर में ऐसे ओपन शटर वाली आपको दुकान मिलेगी। ग्राउंड फ्लोर पर ही है, थोड़ी सी ऊंचाई पर। बस यही है सुहेल भैया जी की शॉप, जो कि मेरठ से आते हैं। एक सुहेल भैया मैं आपको sadarbazar में दिखाती हूँ लहंगे वाले, ये वो नहीं है, ये भैया आते हैं मेरठ से। आपको इनका एड्रेस चाहिए तो आप इन्हें कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, फ़ोन नंबर ऊपर मैंने स्क्रीन पर मेंशन कर दिया है। तो यहाँ पर पहले ही वाले प्राइजेस में, सेम प्राइजेस में आपको साड़ी मिल रही है और ये साड़ी प्योर की साड़ी है। ज़्यादातर इनके पास आज भी डोला बनारसी वाली साड़ियाँ थी प्योर में। रनिंग में पूरा आपका ब्लाउज़ रहेगा। डिफेक्ट मैंने तो पर्सनली इनमें से किसी में भी नहीं देखा। और भैया से आप ऑनलाइन भी ले सकते हो। आप में से जिसने भी ऑनलाइन मंगाई है अपना फीडबैक ज़रूर दे दीजिएगा। यहाँ पे देखिए कुछ साड़ियाँ हैं जो भैया ने ओपन करके रखी हुई थी और कुछ हैं जो कि सिर्फ डिस्प्ले में रखी हुई थी। तो इनमें आपको जो भी पसंद आती है ओपन करके चेक करके आप ले सकते हो। कलर डिज़ाइन बहुत ही सुंदर है। अच्छा, जब मैं पहुंची तो भैया ने बोला कि aadya जी आप आ तो गए, लेकिन मेरे पास तो कोई नया कलेक्शन नहीं है, वैसे ही वाला है जैसे मैं हमेशा लाता हूँ। तो मैंने कहा भैया कोई बात नहीं, जब मैं दिखाऊंगी अगले हफ्ते लोग आएंगे तब कुछ नया ले आना। तो भैया अगले हफ्ते क्या लाने वाले हैं वो देखिए, ये प्योर के गाउन रहेंगे, ये जो भैया दिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए प्योर का फैब्रिक है, श्रिंक हो ही जाता है, ये सारे फ्रेश कलेक्शन है। तो आप ये ले सकते हो अगले हफ्ते जाके, मैं जाऊंगी या नहीं मुझे नहीं पता।
इसके अलावा ये इस तरीके की साड़ियाँ रहेंगी प्योर की, देख सकते हो वर्क वगैरह बहुत ही गजब है। प्राइजेस वगैरह भैया ही बताएंगे, अगर आप लेना चाहते हो तो ऑनलाइन उनको कांटेक्ट कर लेना। अच्छे से देखो हर चीज़ जान पहचान करके, मतलब कंफर्म करके फिर लेना। और इसको मैं जूम करके दिखा रही हूँ क्योंकि ये पूरी साड़ी सीक्वेंस वाली है। ये इन्होंने मुझे बताया कि क्रेप पर सीक्वेंस का वर्क है, अब इमेजिन करो क्या ही होगा। भैया के ऊपर मैंने नंबर मेंशन कर दिया है, आपके पास तीन ऑप्शंस हैं, या तो आप सीलमपुर थर्सडे आ जाओ, या फिर आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो, और या फिर आप मेरठ में ही जाके इनकी शॉप जहाँ पर भी है वहाँ परचेज़ कर सकते हो। तो इनका ये जो पूरा भी मैं आपको ग्राउंड फ्लोर दिखा रही हूँ, इसमें एक सेक्शन ये साड़ियों का था। दूसरी तरफ एक भैया जी यहाँ दुपट्टे लेकर आए हुए थे। भाई साहब कातिलाना दुपट्टे, इतना प्यारा ऑर्गेन्जा, उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी देख रहे हो, डिजिटल प्रिंट, और ज़्यादातर पेस्टल शेड्स थे। देन ये जो दुपट्टा मैं आपको दिखा रही हूँ सेम ये दो सौ रुपये वाली रेंज में है और ये प्योर डोला बनारसी है। भाई साहब इतनी सॉफ्टनेस, बिल्कुल जैसे अभी मैंने आपको साड़ियाँ दिखाई उसी प्योर फैब्रिक में। और इसके अलावा भैया ये कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी वाले जॉर्जेट फैब्रिक के दुपट्टे लेकर आए हुए थे और इसकी एम्ब्रॉयडरी इतनी ज़्यादा बारीक और महीन है कि बिल्कुल ऐसा प्रिंट ही लग रहा था। पूरा फुल लेंथ का दुपट्टा है। ये वो दुपट्टे नहीं होते जो आप गले में लो, ये वो होते हैं जो आप किसी भी अच्छे से नॉर्मल अच्छे मतलब पार्टी वेयर सूट के साथ आप अपने शोल्डर्स पे ले सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छे प्रिंट डिज़ाइन में बहुत ही अच्छे सॉफ्ट दुपट्टे भैया लेकर आए हुए थे। ऑनलाइन लेना चाहते हो तो कांटेक्ट कर सकते हो, मुझे नहीं पता इनके पास इसका कितना स्टॉक है। तो ये वाले हैं जो हैवी एम्ब्रॉयडरी वाले, इसमें भैया के पास तीन चार कलर थे, रॉयल ब्लू था, ब्लैक था, ग्रीन था और वाइट था। तो ये दे रहे थे ये फोर फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में और इसमें उन्होंने कोई किसी के साथ बार्गेनिंग नहीं की। लाइक सीलमपुर के जो लोकल्स हैं उनको पता है हर चीज़ उनको सस्ते में ही लेनी है, तो दे वर आस्किंग कि भैया दो सौ लगा लो, बिल्कुल ही फिफ्टी परसेंट पर ले आए, पर भैया ने किसी को भी इतना कम नहीं दिया। इसमें देखिए वाइट शेड भी है और इसके बारे में भैया ने बताया कि ये डाई भी हो जाएगा जॉर्जेट के फैब्रिक। तो सीलमपुर के सुहेल भैया के पास में लहंगे और साड़ी आपको हमेशा मिलेंगे, लेकिन जैसे ये दुपट्टा हो गया और आगे मैं अभी आपको यहाँ सूट का फैब्रिक दिखाती हूँ। ये प्योर डोला बनारसी का सूट है, सिर्फ शर्ट शर्ट का फैब्रिक है, इसे भी आप फर्दर डाई करा सकते हो। इस तरीके का जो आइटम है दुपट्टा और ये सब, ये इनके पास कभी-कभी आता है, ये हमेशा नहीं रहता। तो ये भी मैं आपको दिखा रही हूँ। इसमें ना सबके डिज़ाइन अलग हैं, नेक पर जो डिज़ाइन बने हैं वो अलग हैं। यहाँ पर दुपट्टे का एक कलर मैं और आपको दिखा रही हूँ, ये पूरा हैवी इसी तरीके का पूरा एम्ब्रॉयडरी वाला है, जैसे देखने में फुलकारी जैसा लग रहा था, ठीक है। तो ये सब सुहेल भैया की इसी शॉप में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको लहंगों का कलेक्शन दिखा रही हूँ, जो कि इस प्राइस में तो बड़ा ही रेयर है भाई, कोई सोच भी नहीं सकता इतने कम प्राइस में इतना हैवी देखिए सीक्वेंस का लहंगा है और एक भी धागा इधर से उधर नहीं, एक भी सीक्वेंस इधर से उधर नहीं। इसका जो फैब्रिक है वो जॉर्जेट है, डिज़ाइनर ब्लाउज़ है, देख सकते हो। और ये आ गया आपका दुपट्टा।
बहुत ही क्यूट सा गर्लिश पैटर्न में। और ये लेवेंडर शेड का मैंने ही ओपन करवाया था क्योंकि बहुत सुंदर लग रहा था। देखो उससे भी ज़्यादा हैवी सीक्वेंस है जिगजैग पैटर्न में और उससे भी ज़्यादा सस्ता लहंगा। सो, ये अगर अब भी भैया के पास स्टॉक में है तो आप परचेज़ कर सकते हो ऑनलाइन भी, और नहीं तो आप Seelampur थर्सडे मार्केट आके भी परचेज़ कर सकते हो। नेक्स्ट वीक क्या आने वाला है वो ऑलरेडी मैंने आपको स्क्रीन में भैया के पास दिखा दिया। तो आप यहाँ से जो भी चीज़ परचेज़ करना उसके बारे में अच्छे से पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेना। अगर आप साड़ी ले रहे हो, फैब्रिक क्या है, आंचल, दुपट्टा, जो भी लेंथ वेंथ आपको पूछनी है वो पूछ लो। लहंगा जो मैं दिखा रही हूँ उसके बारे में भी अच्छे से पूरी इन्फॉर्मेशन ले लो। अब ये जो मैं दिखा रही हूँ ये बिल्कुल मुझे ब्राइडल लहंगा लग रहा था, पर भैया ने कहा कि नहीं ये गर्लिश पैटर्न में ही है। इसका फैब्रिक जॉर्जेट है, लेकिन आप आप खुद देख के बताओ ये कहाँ से गर्लिश लग रहा है यार, इतना प्यारा, इतना खूबसूरत। इनके जो ब्लाउज़ के डिज़ाइन हैं वो भी काफ़ी आपको हट के देखने को मिलेंगे। इस छड़ी पैटर्न का लहंगा है, बहुत ही सुंदर। मतलब मान लो आपका कोई फंक्शन है, आप मैरिड हो, आपका कोई फंक्शन है तो आप पहन सकते हो। देखने में बिल्कुल दुल्हनों वाला लग रहा था लेकिन, और प्राइस मैंने आपको बता ही दिया है। देन यहाँ पे भैया ने टील ग्रीन कलर का मुझे सीक्वेंस वाला इतना प्यारा सा लहंगा दिखाया। इसमें ना जो सीक्वेंस भी लगे हुए हैं रेनबो सीक्वेंस हैं, हैं ग्रीन कलर के ही, लेकिन उसमें भी मल्टी कलर शाइन है। बहुत ही सुंदर टोन टू टोन का दुपट्टा और सेम ही कलर का आपको ब्लाउज़ मिल रहा है। कितना प्यारा डिज़ाइनर। भैया के लहंगों की मुझे ये सबसे अच्छी बात लगती है कि इसमें जैसा लहंगा का कलर है वैसा ही दुपट्टों का कलर है। बहुत ही ज़्यादा रेयर चीज़ है और ये मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। अदरवाइज़ आप कहीं भी जैसे थोड़ा चांदनी चौक या अदर सदर में भी जाओगे तो वहाँ पे गर्लिश लहंगों के साथ में भी कंट्रास्ट दुपट्टा वो भी लाइट कलर का होता है। तो मुझे, मैं अपनी पर्सनल बता रही हूँ, मुझे मैचिंग लहंगे का मैचिंग दुपट्टा लेना अच्छा लगता है, ना कि कंट्रास्ट वाला। सो, यहाँ पे जैसा दुपट्टा है वैसा ही लहंगा है, ये देख सकते हो। ये सब जॉर्जेट फैब्रिक के लहंगे हैं, गर्लिश पैटर्न में जो भी आपको पसंद है आप ले सकते हो। सीक्वेंस, डिज़ाइनिंग सब कुछ बहुत ही परफेक्ट है। तो ये मैंने आपको साड़ी दिखा दी, वहाँ कॉर्नर में दुपट्टे चल रहे हैं, यहाँ सूट फैब्रिक है और यहाँ पर अब मैं आपको दिखा रही हूँ ब्राइडल लहंगा। ये अब तक का सबसे पैसा वसूल लहंगा है। मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ पता है, पास से देखो, इसमें जो शीशे लगे हुए हैं भाई कुछ भी पेस्टेड नहीं है, चारों तरफ इसमें एम्ब्रॉयडरी की हुई है प्रॉपर, फिनिशिंग बहुत ही अच्छी है। और आप यकीन नहीं करोगे वहाँ पर जो आए हुए थे कुछ कस्टमर्स, भैया उनको ये थोड़ा बार्गेन करके भी दे रहे थे। अब मैं बताऊंगी नहीं कितना बार्गेनिंग चल रहा था। सो, अगर ये पीस है बिल्कुल मत छोड़ना, ले सकते हो, बहुत ही सुंदर लहंगा है। और इसका अब आप देख लीजिए ब्लाउज़ और दुपट्टा। इसके ब्लाउज़ में भी मिरर है और वो भी मिरर इसी तरीके से प्रॉपर टाके हुए हैं, पेस्टेड नहीं है। बहुत प्यारा सा लहंगा है, इतने कम प्राइस में सोचो गर्लिश लहंगे के प्राइस में आपको ब्राइडल लहंगा मिल रहा है। ये आ गया आपका फ्रंट और बैक, ये देखिए ये पूरा आपका वेलवेट पे रहेगा, ये जॉर्जेट पे नहीं है, वेलवेट का लहंगा है, ठीक है। सो दुपट्टा मैंने दिखा दिया है। इस तरीके के भैया के पास बजट फ्रेंडली लहंगे साड़ीज़ आते रहते हैं। अगर आपकी फरवरी जनवरी दिसंबर में शादी है तो भी आप उस टाइम के अकॉर्डिंग नया कलेक्शन ले लेना, कोई ऐसी जल्दबाजी वाली बात भी नहीं है, ठीक है।
अब यहाँ पे आ गया आपका वाइन कलर का लहंगा, सेम प्राइस रेंज में है। ये आ गया इसका ब्लाउज़, फ्रंट और बैक सुंदर सा। इन सभी में आपको लहंगों में कैन कैन भी मिलेगी। और यहाँ पर आपको मिल रहा है कंट्रास्ट दुपट्टा ब्राइडल में। आज मेरी आवाज़ पता नहीं क्यों मेंढकों जैसी हो गई है, मैंने अभी रायता खाया है, पता नहीं शायद उसकी वजह से। तो ये देखिए पूरा जो शॉप है ये भैया का ही लगा हुआ है यहाँ पे। इनका नंबर और इनका फ़ोटो मैंने शेयर कर दिया है। लोकेशन मैं आपको बताती हुई आ रही हूँ, ये अचार वाली गली में आपको मिल जाएंगे। इनकी दुकान से सामने जो दीवार लगी मिलेगी आपको, यहाँ पर आपको फैब्रिक वाले भैया मिलेंगे और इनके पास में भी बहुत ही खूबसूरत सा दुपट्टा था। जो बगल से गुजर रहा था वही इस दुपट्टे के बारे में पूछ रहा था। ये बहुत सुंदर है, सिर्फ इसकी एक जो कमी मैं बता रही हूँ वो ये है कि इसमें जो सिल्वर सिल्वर चमक रहा है ना, ये प्लास्टिक की पन्नी वाला नहीं होता वो है। अगर ये सितारा होता प्रॉपरली अच्छे से टाका हुआ तब ये लहंगा सॉरी तब ये दुपट्टा बिल्कुल पैसा वसूल था। हालांकि एक दीदी ने यहाँ पे इसे परचेज़ भी कर लिया। ये पेस्टल शेड में ही था, एम्ब्रॉयडरी सबकी एक जैसी है, पेस्टल शेड्स थे। तो ये एक दीदी ने ले लिया था थ्री हंड्रेड रुपीज़ का, एक उन्होंने परचेज़ किया था यहाँ से। तो फैब्रिक दुपट्टे वाले भैया के बिल्कुल बगल में यहाँ पर कंफर्टर और बेडशीट वाले भैया हैं। यहाँ पर भी कंफर्टर आपको बिना पैकेट के मिलेगा, इसका जो बैग आता है ना बिना बैग के मिलेगा। नेक्स्ट इनके पास में ये पूरा एक सेट मिल रहा है जिसमें कि आपको दो पिलो कवर मिलेंगे कुशन वाले, ठीक है, दो कुशन मिलेंगे कुशन कवर के साथ में, और एक आपको बेडशीट मिलेगी किंग साइज़ की। तो मुझे ये बहुत ही क्यूट लगता है और इस तरीके के मैचिंग सेट्स बिछाने से घर की जो लुक है, बेड के लुक्स हैं, वो बिल्कुल ही चेंज हो जाते हैं। एटलीस्ट जब आपके घर में मेहमान आ रहे हैं या कोई पर्टिकुलर फेस्टिवल का टाइम है, तब आप ज़रूर इस तरीके के जो है बेडिंग्स यूज़ कर सकते हैं। सामने मैंने आपको बेडशीट्स दिखा दी, प्योर कॉटन की है। और यहाँ पर फिर से बॉम्बे डाइंग वाली बेडशीट यहाँ पर देखने को मिली। मैंने इंद्रलोक के ब्लॉग में भी आपको दिखाया था, वहाँ अलग प्राइस है, यहाँ अलग प्राइस है। और ये पूरे मार्केट में इतना ज़्यादा छाया हुआ है कि मुझे अब डाउट होने लगा है कि भाई ये जेन्युइन है या नहीं है। आप जब भी लेना ओपन करके चेक करके लेना है। ये फैब्रिक ग्लेस कॉटन का, प्योर कॉटन नहीं है, मैं आपको बता दूँ। एमआरपी इस पर तीन हज़ार लगभग कुछ का होता है, तो देख लेना अगर आपको ठीक लगे। इतना बुरा भी नहीं है साढ़े तीन सौ में, एटलीस्ट एमआरपी के साथ तो मिल ही रही है। अच्छा, नेक्स्ट यहाँ पर आपको ये ब्लैंकेट वाले भैया और कंफर्टर वाले भैया मिल जाएंगे। ये भी इसी गली में, जो अचार वाली गली है, इसमें सीधे चलोगे ना राइट हैंड साइड पे छोटी सी गली है, उसी में ये आपको मिलेंगे। उससे आगे कुछ होता भी नहीं है, बिल्कुल कॉर्नर पे। तो यहाँ पे इनके पास में बहुत सुंदर बेडिंग सेट है, प्राइस मैंने कोट कर दिया है। इसमें आपको दो पिलो कवर और एक इस तरीके की बेडशीट मिल रही है और ये दोनों ही कुशन है। कुशन मतलब हल्का सा इसमें फोम होता है, देख सकते हो आप, ऐसे चेक्स चेक्स बने हुए हैं ना। तो ये दोनों ही कुशन और ये कलर इतना प्यारा लग रहा था, वाइट पे मल्टी कलर, बहुत ही सुंदर। बाकी भी अच्छे हैं बट ये मुझे सबसे बेस्ट लगा। सो प्राइस इसका मैंने कोट कर दिया है। नीचे यहाँ पर ब्लैंकेट्स थे, चार सौ और पाँच सौ में। फिर ये यहाँ पे कंफर्टर था जो कि काफ़ी गंदा सा हो रखा था, इसलिए शायद भैया ने प्राइस कम कर दिया है। बाकी पीछे जो कंफर्टर है वो भी सेम प्राइस में है। तो आप मान के चलो कहीं पे भी किसी भी मार्केट में आप जाओ, ये तो एक कंफर्टर का प्राइस है ही, साढ़े पाँच सौ में ही ज़्यादातर हर जगह कंफर्टर्स आपको मिल जाएंगे। और चांदनी चौक में जाओगे तो फ्रेश कंफर्टर आपको इस तरीके के साढ़े सात सौ, साढ़े आठ सौ में मिल जाते हैं अपने बैग के साथ। तो इनका नंबर मैंने शेयर कर दिया है। हैंडलूम और जो भी एक्सपोर्ट के इस तरीके के होम डेकोर होते हैं वो भैया के पास आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट इसी गली में आपको मिल जाएंगे ये बैग वाले भैया। इनके पास <laughs> कोई भी आइटम आप ले लो, एक ही प्राइस है भाई साहब, ढाई सौ रुपये। और इतने अच्छे लगते हैं इनके बैग्स, प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत, मतलब मैं बता रही हूँ इतने सस्ते सरोजनी में भी नहीं मिलेंगे, गारंटी मैं दे रही हूँ आपको। प्राइस के अकॉर्डिंग इनकी जो क्वालिटी निकल कर आएगी वो बिल्कुल सही है। तो ढाई सौ रुपये में तो ये ही मिल सकता है, और ये भी इतने बड़े बड़े अच्छे साइजेस हैं। तो ये अचार वाली गली में सीधे आओगे, ये राइट साइड में भैया आपको मिल जाएंगे। तो अब इसी गली में मैं जब सामने गई हूँ तो वहाँ पे टी पॉइंट आ जाता है। और अब जो मैं जिस गली में हूँ ये बिल्कुल पास पास है, ऐसे चार कदम पे ये गली, चार कदम पे ये गली। तो ये जो गली मैं आपको अब दिखा रही हूँ, जो शॉप पड़ेगी, ये बैंक वाली गली है। बैंक वाली गली में ये शॉप मैंने पहली बार कवर की है और इस बार ना मैं थोड़ा जानबूझ के लेट गई थी क्योंकि पहले मैं जल्दी पहुंच जाती थी और यहाँ पर जो कुछ अच्छी शॉप्स हैं वो लगी नहीं होती थी। तो अजान ज्वेलर्स के नाम से ये भैया की शॉप रहने वाली है। इनके पास आपको सारे एक्सपोर्ट क्वालिटी और ऐसे कोरियन ज्वेलरी टाइप मिलेगा सब कुछ। अब आप एक एक करके बस चीज़ देखते जाओ और प्राइजेस भी देखते जाओ। मैं पर्सनली भैया को रेकमेंड करके आई हूँ कि भैया आप वेस्ट दिल्ली साइड या जैसे थोड़ा शालीमार बाग हो गया, अशोक विहार, रोहिणी साइड्स के मार्केट में आओ, क्योंकि वहाँ पर इन चीज़ों की और प्राइस के अकॉर्डिंग जो वो सेल कर रहे हैं ना, इनकी ज़्यादा वैल्यू है। यहाँ पे बहुत ही रेयर लोग हैं जो तीन सौ रुपये का एक क्लिप लेंगे, बट वहाँ पे वेस्ट दिल्ली साइड में उनको पता है मॉल में और महंगा मिलता है, तो उनको वीकली मार्केट में अगर ऐसा कलेक्शन मिल जाए तो उनकी तो वाकई चांदी हो जाएगी, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। क्योंकि मैं अभी गई थी ना रोहिणी का थर्सडे मार्केट, तो वहाँ पे सेम इसी तरीके का कलेक्शन था जो भैया यहाँ पे शायद हंड्रेड का दे रहे हैं, वहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ का था और लोग ले भी रहे थे। तो इस तरीके का कोरियन ज्वेलरी का अगर आपको चस्का है, चस्का ही बोलूँगी मैं, <laughs> तो आप यहाँ से परचेजिंग कर सकते हो। ये भैया ने मुझे कुछ लॉकेट्स दिखाए थे जिनकी लाइफ टाइम पॉलिश की गारंटी है। अब ये पीस आप देख रहे हो कितना यूनिक है, लाइक आप वेस्टर्न एथनिक किसी के साथ में भी वेयर कर सकते हो। नेक पीस है ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। यार बहुत मैं कह रही हूँ रेयर होगा कोई सीलमपुर में ये चीज़ फाइव हंड्रेड में परचेज़ करे। सो, यहाँ से आप परचेजिंग कर सकते हो। एक्चुअली इनके पास जो चीज़ें हैं ना सारी, ये एक्सपोर्ट की हैं, कोरियन एक्सपोर्ट की है, तो इसीलिए ये थोड़ी कॉस्टली साइड पर है। बट आपको ऐसी चीज़ मिलेगी जो बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। क्लचर आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये पूरा इसमें बीड्स वर्क है मोतियों का, और ये टाँका गया है, पेस्टेड नहीं है ये भी, कई लोग गोंद से चिपका देते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुली टाँका गया है। तो ऐसी यूनिक एक्सेसरीज भैया के पास में मिल रही हैं। अभी मैंने ऊपर आपको दिखाया नहीं शायद, बच्चों के जो परियों वाले विंग्स होते हैं ना, और वो भी ऐसे नॉर्मल वाले नहीं जो हमारे आसपास के मार्केट्स में मिलते हैं, बहुत ही डिज़ाइनर से। ये मैं आपको उतार के नहीं दिखा पाई, कईयों में फ़र लगा हुआ है प्रॉपर।
ऊपर ये आर्टिफिशियल बच्चों की चोटियाँ हैं और भी बहुत कुछ था। मैं अपनी आंखों से तो देख पा रही थी बट कैमरे में हर चीज़ मैं कैप्चर नहीं कर पाई। आप बोलोगे तो अगली बार और डिटेल में इनका कलेक्शन मैं दिखाऊंगी। सो, मोटा मोटा यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ से लेके फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक की रेंज में काफ़ी अच्छी एक्सेसरीज़ मिल जाएंगी, जो कि वैसे आपको नॉर्मल शायद कहीं देखने को भी नहीं मिलती और ऑनलाइन तो डबल ट्रिपल प्राइजेस होते ही हैं। अब ये देखिए हंड्रेड रुपीज़ में इतना प्यारा सा क्यूट सा है ये हेयर क्लिप, डिज़ाइनर है, लेटेस्ट है और कुछ हटके है। तो आप चाहो इनकी शॉप पर आ सकते हो। बैंक वाली गली आपको बोलना होगा, जो मैंने आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में हैंडलूम की दुकान दिखाई और बोला कि इसके सामने से मार्केट में एंटर करो। जब आप उस एरिया में आएंगे ना पर्टिकुलर, वहाँ पर बैंक वाली गली, अचार वाली गली, नीलम दवा खाना, ये सब पास पास है, तो वहाँ पर आप विज़िट कर सकते हैं। देन भैया ने मुझे रिस्ट वॉच दिखाया जिसमें लाइट भी चलती है, रोटेट भी करता है, ये देख लिया होगा आपने इसका स्टाइलिंग। तो इनकी शॉप काफ़ी मुझे हटके लगी सीलमपुर में स्पेशली, आप यहाँ पर विज़िट कर सकते हो। शॉप का कार्ड मैंने दिखा दिया, ऑनलाइन के लिए भी पूछा था बट भैया ने बोला कि कम से कम दस हज़ार की शॉपिंग होनी चाहिए ऑनलाइन के लिए। तो इन भैया जी की जस्ट बगल में एक दूसरी शॉप मैं आपको दिखा रही हूँ बैग्स की। इनके पास में भी काफ़ी अच्छे डिज़ाइनर बैग्स आपको मिल रहे हैं। प्राइस रेंज मैंने कोट कर दी है, सभी का अलग अलग प्राइस है। कई डिज़ाइंस इसमें मुझे ऐसे देखने को मिले जो मैंने कहीं आज तक नहीं कवर किए थे, तो क्वालिटी वाइज भी अच्छे हैं। देखिए पहले अभी जो मैंने आपको ढाई सौ रुपये वाले दिखाए, उनकी क्वालिटी टू फिफ्टी के ही अकॉर्डिंग बिल्कुल पैसा वसूल है। डिज़ाइनर बैग्स टू फिफ्टी में उस तरीके के बिल्कुल पैसा वसूल है। ये वो चीज़ है जो कि आप अगर प्रोफेशनल हो या आपको थोड़ा और बेटर क्वालिटी चाहिए कि मेरा वो बैग कम से कम भी छः सात महीने आराम से निकले, तो ये उस तरीके की क्वालिटी रहेगी। यहाँ पे ट्रैवलिंग बैग्स भी हैं, ऑफिस गोइंग बैग है, कॉलेज गोइंग बैग्स हैं, ये सब आपको मिल जाएंगे। शॉप मैं बता रही हूँ फिर से बैंक वाली गली में है। तो ये भैया मैंने आपको कोरियन ज्वेलरी वाले दिखा दिए, इनके बिल्कुल बगल में ए सॉरी एच एन ए नाम से बैग्स का ये कलेक्शन है। इनके जस्ट बगल में जो नेक्स्ट शॉप मुझे देखिए, यहाँ पर फुटवेयर मिल रहे थे, शूज़ भी थे और सैंडल्स भी थे। और अगेन सेल प्राइस आप देख सकते हो, इतने कम प्राइस में ये चीज़ बिल्कुल पैसा वसूल है, कोई बुराई नहीं है। मैं कहती हूँ तीन चार महीने भी चल गया तो पैसा वसूल है। अब ये जो आपको मैं सैंडल दिखा रही हूँ, अगर ये जया बच्चन जी ने पहनी होती तो उसको पहन के बिल्कुल अमिताभ बच्चन जैसी हाइट हो जाती उनकी। बहुत अच्छी कम्फी है, उसका मटीरियल भी काफ़ी सॉफ्ट था। सो वन फिफ्टी रुपीज़ में नॉट अ बैड डील। अब इनके जस्ट बगल में जो शॉप मैं दिखा रही हूँ, यहाँ पे तो कतई क्यूट थे, जहर नहीं सॉरी, कतई क्यूट वाले पैचेस मिल रहे थे भैया के पास में। जो सिंगल सिंगल फ्लावर्स मैं आपको हाथ में दिखा रही हूँ, ये थे सिर्फ टेन रुपीज़ के। और ये जो प्रॉपर नेक के मैं आपको पैचेस दिखा रही हूँ, जैसे भैया रख के दिखा रहे हैं, ये था सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ में। मतलब कोई बेसिक सा आपके पास में कुर्ता है, सूट है या कुछ भी शर्ट वगैरह कुछ भी है, तो उसके लिए आप यहाँ से पैचेस ले सकते हो। इनके पास अंदर आपको फैब्रिक भी मिल जाएगा, शॉप में अंदर जाओगे तो आपको लेसेस भी मिल जाएंगी। तो ये मैंने आपको कोरियन ज्वेलरी वाली दिखाई, फिर बैग वाले भैया, फिर फुटवेयर वाले और फिर ये पैचेस वाले भैया यहाँ पर मिल जाएंगे। लेकिन हाँ, पैचेस नहीं मिलेंगे दोबारा, ये कभी-कभी आता है। फैब्रिक और लेसेस की शॉप है बेसिकली। अब इस गली में जब मैं और आगे आई तो यहाँ पर मुझे ये वही सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट जॉर्जेट वाला फैब्रिक देखने को मिला।
ये इतना सॉफ्ट था कि शिफॉन जैसा फील दे रहा था मुझे। सो फोर्टी टू विथ इसकी मुझे भैया ने बताई और प्राइस मुझे एग्जैक्टली ना याद नहीं आ रहा, कुछ तीस या चालीस रुपये मीटर था, ठीक है, वो आप देख लेना। नेक्स्ट इसी बैंक वाली गली में यहाँ पर एक भैया ने कुर्ती प्लाजो के सेट्स लगा रखे थे। तो ऊपर वाले जो देख रहे हो वो थोड़े फैंसी हैं, ऐसे आपको अनारकली स्टाइल में नायरा कट वाले में मिल जाएंगे साढ़े पाँच सौ से साढ़े छः सौ में। और नीचे जो है ये डेली यूज़ के हैं, सिर्फ और सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपये में। देख सकते हो रॉयल ब्लू कलर का कितना प्यारा लग रहा है। मुझे यहाँ पे प्रिंट्स काफ़ी अलग हट के देखने को मिले, इंद्रलोक में अलग तरीके के होते हैं, यहाँ पर काफ़ी अलग तरीके के हैं। और अब जो मैं आपको शॉप दिखा रही हूँ ये मेरी पर्सनल फेवरेट है और आपकी भी हो जानी चाहिए क्योंकि इनके प्राइस बहुत ज़्यादा डिसेंट है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना यार। हमें से बहुत लोग इन चीज़ों को देखो, बुरा मत मानना, फिर आप कहोगे कि मैं दूसरी <laughs> मार्केट की बुराई कर रही हूँ। यार बंजारा मार्केट आप जाते हो दिल्ली छोड़ के, बिल्कुल ऐसे एनसीआर वाले एरिया में, और वहाँ पे ये बार्गेनिंग करने के बाद में आपको तीन सौ का चार सौ का देते हैं, ऐसे पाँच सौ छः सौ सात सौ आठ सौ कोट करके। और यहाँ पर भैया मैन्युफैक्चरर हैं तो डायरेक्टली आप इनसे ले सकते हो। इनके पास ये जो चीज़ें मैं आपको दिखा रही हूँ ये तो कुछ भी नहीं है। इनके पास प्रॉपर पाँच फुट की साइकिल्स और क्या जब आप शादी में जाते हो या मेहंदी सेरामनी में, वहाँ पे ऐसे थीम नहीं रखे होते, प्रॉपर पाँच फुट की साइकिल होती है या ऐसे बड़ा सा पिंजरा रखा होता है, झूला रखा होता है, तो उस साइज़ के भी भैया जी जो है बनाते हैं। तो ये मैन्युफैक्चरर भी हैं और रिटेलर भी हैं। थर्सडे को तो ये अपनी शॉप यहाँ पर लगाते ही है। तो नीलम दवाखाना की जो गली है जहाँ ख़त्म होती है, बिल्कुल वहीं भैया आपको मिल जाएंगे। फाइनली आज इनका कार्ड आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ और लोगों के साथ ये शॉप ज़रूर शेयर करना ताकि किसी को भी अगर कम बजट में अपना घर सजाना हो तो यहाँ से वो परचेजिंग कर सकें। अच्छा, वीडियो मेरा ख़त्म हो गया, मुझे पता नहीं चला, सॉरी। सो चलिए मिलूंगी आपसे कल इसी वक्त, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, God.